हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. दोस्तों अगर आपके पास भी realme Narzo fifty Pro device है, उसके अंदर चाहते हैं ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन करना, सो कैसे आप लोग ऑन कर सकते हैं इसके बारे में बात करने वाले हैं। एक बार आप लोग ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन कर दोगे उसके बाद आपका जो कॉल रिकॉर्डिंग है वो ऑटोमेटिक होगा। सो आप लोग कैसे इनेबल कर सकते हैं सब कुछ बात करेंगे आज के इस वीडियो के अंदर। आप लोग बहुत ही आसानी से ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को इनेबल कर सकते हैं। सो कैसे करना है सब कुछ बात करने वाले हैं। सो आप लोग वीडियो को फुल वॉच करिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए। सो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। सो अब बात करते हैं कैसे आप लोग अपने फ़ोन के अंदर ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन कर सकते हैं। ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन करने के लिए आप सभी को आ जाना है कॉलर एप्लीकेशन के अंदर। कॉलर एप्लीकेशन के अंदर आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर थ्री डॉट है, उस पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद आप सभी को सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन नहीं है। कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन लाने के लिए आप सभी को कॉलर एप्लीकेशन को क्लियर डेटा कर देना है। एक बार आप सभी को क्लियर डेटा कर देना है कॉलर एप्लीकेशन को। सो यहाँ से आप लोग बहुत ही आसानी से क्लियर डेटा कर सकते हैं। स्टोरेज यूजेस पे क्लिक करके यहाँ से क्लियर डेटा कर देना है। क्लियर डेटा करने के बाद आप सभी को जाना है और वहाँ पे एक कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सो आ जाना है कॉलर एप्लीकेशन के अंदर। आने के बाद ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करना है, सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे देख सकते हैं कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ गया है। सो आप लोगों को कॉल रिकॉर्डिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं number not in your contact का ऑप्शन है, इसको आप सभी को इनेबल कर देना है। जो नंबर आपके कॉन्टैक्ट्स में नहीं है उसका कॉल रिकॉर्डिंग ऑटोमेटिक होगा। और एक और ऑप्शन है देख सकते हैं सेलेक्टेड नंबर्स का, जो भी नंबर आपके कॉन्टैक्ट्स में है उसको यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं, उसका भी कॉल रिकॉर्डिंग ऑटोमेटिक होगा। जिसका भी आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं उसको यहाँ पे चूज़ कर लीजिए और इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर दीजिए जो है number not in your contact. जो भी अननोन कॉल आएगा उसका भी यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग होगा और आप लोग यहाँ पे जो कॉन्टैक्ट से नंबर सेव कर देंगे उसका भी कॉल रिकॉर्डिंग होगा। तो इस तरीके से आप लोग बहुत ही आसानी से अपने फ़ोन के अंदर ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग को इनेबल कर सकते हैं। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ऑल पर सेट कर दीजिए। सो मिलते हैं अगले वीडियो में।